हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट, जिसमें तीन राज्यों की नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आया है। टीजीटी की में जो है ऑल सब्जेक्ट की vacancy है, पीजीटी में सभी विषयों की vacancy है। सैलरी की यदि हम बात करें तो 42,000 से अधिक जो है सैलरी पर मंथ कैंडिडेट को मिलेगी। साथ में जो है फ्री रेजिडेंस एंड फूड भी जो है अवेलेबल होगा। तो जो भी APPLY करने के इच्छुक रहेंगे सभी राज्यों के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले हम सब्जेक्ट देख लेते हैं। टीजीटी में Hindi, English, mathematics, science, social science, computer science, physical education teacher male and female, Assamese, Bangla teacher की vacancy है। पीजीटी की यदि हम बात करें तो Hindi, English, maths, physics, chemistry, bio, computer science, history, geography, economics और कॉमर्स की vacancy है। ठीक है, तीन राज्यों में जो है बिहार, झारखंड और वेस्ट बंगाल, ये तीनों राज्य पटना रीजन के अंतर्गत आते हैं। तो नंबर ऑफ vacancy प्रत्येक राज्य में कितनी है वो आप देख सकते हैं। टीजीटी हिंदी में जैसे देखें बिहार में 12 vacancy है, झारखंड में 2 vacancy है, वेस्ट बंगाल में 9 vacancy है। ठीक है, इसी तरीके से जो है सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग है। यहाँ पर जो है जो सैलरी ऑफर होगी पीजीटी के टीचर्स की नॉर्मल स्टेशंस के अंतर्गत 35,000 से अधिक है और हार्ड स्टेशंस में 42,250। टीजीटी के टीचर्स की जो है यहाँ पर 34,125 नॉर्मल स्टेशंस के अंतर्गत जो है सैलरी रहने वाली है और हार्ड स्टेशंस के अंतर्गत 40,625। अपर एज लिमिट की अगर हम बात करें तो इसमें 50 साल तक के कैंडिडेट आवेदन बिल्कुल कर सकेंगे और जो भी एक्स सर्विसमैन हैं नवोदय विद्यालय के तो यहाँ पर 65 ईयर जो है इनकी एज रखी गई है। वेबसाइट का लिंक जो है वो आप लोग जैसे ही नवोदय विद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो पटना रीजन के अंतर्गत ये vacancy आपको नज़र आ जाएगी। और ये देखिए यहाँ पर last date की अगर हम बात करें तो ऑनलाइन फॉर्म आपको भरना है। 24 मई 2024 last date है। लिंक आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर टीजीटी के लिए अलग आप देख रहे हैं, लेफ्ट साइड में देखिए लिंक फॉर एप्लीकेशन टीजीटी, इसके लिए लिंक अलग और पीजीटी के लिए लिंक, पीजीटी के लिए लिंक जो है आप लोगों को अलग मिल जाएगा। ठीक है, इससे पहले भी जितने भी रीजन के अंतर्गत जितने भी राज्यों की vacancy जारी की गई मैंने आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया। यहाँ पर स्कूल भी देख सकते हैं कि अगर बिहार राज्य में अगर आप, अ, यहाँ पर आपका सिलेक्शन होता है तो जिन सब्जेक्ट में आप APPLY करेंगे, जैसे कि बिहार स्टेट में जवाहर नवोदय विद्यालय राजगिरी डिस्ट्रिक्ट नालंदा में यहाँ पर vacancy है। झारखंड राज्य में बीआईटी मेसरा रांची डिस्ट्रिक्ट रांची झारखंड में और वेस्ट बंगाल में, अ, वर्धमान वेस्ट बंगाल में। ठीक है, और सब्जेक्ट बिल्कुल आगे आपको दिख ही रहे हैं।
ये vacancy जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है, आप सभी जानते हैं, जितने भी रीजन के अंतर्गत vacancy जारी की गई मैंने आप लोगों को बताई। अभी लखनऊ और जयपुर रीजन के अंतर्गत vacancy बिल्कुल आने वाली है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन करने के इच्छुक रहेंगे तो वीडियो लगातार देखते रहें, जो भी लेटेस्ट वीडियो रहते हैं उनको ज़रूर देखें ताकि vacancy ना निकल जाए last date से पहले। पीजीटी के लिए क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री के साथ में जो है वो बीएड चाहिए, जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन करना चाहेंगे। और पीजीटी के लिए, पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए एमएससी कंप्यूटर साइंस या आईटी या एमसीए वाले आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें कंप्यूटर साइंस वाले जो है वो बीएड बिल्कुल मांगा गया है नवोदय विद्यालय में। टीजीटी के लिए जो है आपके पास स्नातक के साथ में बीएड या फिर बीएससी बीएड, बीए बीएड आपके पास हो, साथ में जो है सीटेट आपका क्वालिफाई ज़रूर होना चाहिए। नवोदय विद्यालय एक ऐसे विद्यालय रहते हैं जहाँ पे हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। कोई इशू नहीं होता है कि आप हिंदी मीडियम में पढ़े हैं तो हिंदी मीडियम में जो है वो पढ़ा सकते हैं। टीजीटी में जो है सब्जेक्ट आप देख लें, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, बाकी एसएसटी के लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ये कहते हैं कि हिस्ट्री या geography के साथ में आपके पास इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस जो है वो स्नातक में आपने पढ़ा हो, या हिस्ट्री geography आपने अगर तीनों साल पढ़ी है ग्रेजुएशन में तो भी APPLY कर सकते हैं। ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना बहुत ज़रूरी है। टीजीटी लैंग्वेज की भी vacancy है असामीज़ और बंगल, बंगला की, ठीक है। कंप्यूटर साइंस के लिए मैंने आपको बता दिया कि बीएड जो है वो बिल्कुल चाहिए ही। टीजीटी आर्ट के लिए जो है बीएड यहाँ पर डिग्री इन फाइन आर्ट में आपकी होनी चाहिए। फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए टीजीटी में वीपीएड वाले APPLY कर सकते हैं। एज आपको बता दी 50 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो ये पूरा जो है vacancy मैंने आप लोगों को क्लियर कर दी है और पिछले वीडियोस देखिएगा, पूरा प्रोसीजर मैंने आप लोगों को समझाया है कैसे जो है इसमें APPLY कर सकते हैं। लिंक जो है वो दो दिए गए हैं अलग अलग पीजीटी और टीजीटी के लिए। तो चलिए ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाएंगे NVS नवोदय विद्यालय समिति की, और इसमें रीजनल ऑफिस पटना के अंतर्गत जो vacancy है तो उसमें जो है आप लोगों को APPLY करना है। last date जो है वो 24 मई 2024 रहेगी। इसमें जो है सैलरी के साथ में आपको रेजिडेंस और फूड भी जो है अवेलेबल होगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट vacancy के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.